So hello guys welcome back to the new video तो गाइस आज की वीडियो में यामा लवर्स के लिए एक बहुत ही बढ़िया न्यूज़ है और वो न्यूज़ ये है कि भाई यामा ने अपनी लॉन्च कर दिया Yamaha R3 का नया जनरेशन मॉडल तो ये दोस्तों थर्ड जनरेशन मॉडल है Yamaha R3 का और यहाँ पर इस बार बहुत ही बड़ा अपडेट बाइक के अंदर दिया है, जहाँ पर जो बाइक के लुक्स है वो चेंज कर दी गई है। इसके अलावा बाइक में बहुत सारे फीचर अपडेट हुए हैं, जिनके बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। बाकी आज के इस वीडियो में हम ये भी बात करने वाले हैं कि यार यामा इस बाइक को कब तक इंडियन मार्केट में लॉन्च कर सकता है। तो आज की वीडियो यार काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो यार चले वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस बाइक के लुक्स के बारे में। तो यहाँ पर जो बाइक के फ्रंट लुक थे वो गाइस इस बार कंप्लीटली यहाँ पर चेंज कर दी गई है। तो इस बार आपको twin eye DRL light setup आपको देखने को मिलने वाला है। बाकी यहाँ पर फ्रंट में रहने वाली है प्रोजेक्टर हेडलाइट और यहाँ पर जो बाइक का फ्रंट लुक है वो गाइस यहाँ पर काफ़ी प्यारा लग रहा है। इसके अलावा बात करते हैं बाइक की साइड प्रोफ़ाइल के बारे में। तो यहाँ पर जो बाइक की साइड प्रोफ़ाइल थी वो यहाँ पर कंप्लीटली चेंज हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं कि आपको न्यू ग्राफिक यहाँ पर साइड फेरी पे दी गई है। बाकी यहाँ पर आपको आर थ्री की बैजिंग देखने को मिलती है। इसके अलावा जो साइड फेरी का डिज़ाइन है वो इस बार काफ़ी इंप्रूव किया गया और बात करते हैं रेयर लुक के बारे में तो यहाँ पर जो रेयर लुक है, वो यहाँ पर ऑलमोस्ट सेम रहेगी और बात करते हैं बाकी कंसोल के बारे में तो यहाँ पर आपको अपडेटेड न्यू कंसोल आपको देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको Bluetooth connectivity real time mileage engine temperature और ऐसी काफ़ी सारी आपको जानकारी इस कंसोल में यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। बाकी बात करते हैं कलर ऑप्शन के बारे में तो ये जो बाइक है वो यहाँ पर अवेलेबल होने वाली है तीन कलर ऑप्शन में तो यहाँ पर जो पहला कलर है वो दोस्तों रहेगा ब्लू सेकंड यहाँ पर रहने वाला है मैट ब्लैक और यहाँ पर जो थर्ड है वो यहाँ पर रहने वाला है लूनर व्हाइट बाकी यार मैट ब्लैक में जो बाइक का लुक है वो यार काफ़ी प्यारा मेरे को लग रहा है। बाकी आपको तीनों में से कौन सा कलर इस बाइक का बढ़िया लगा तो प्लीज़ हमें comment करके शेयर करना। बाकी यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। तो इस बार आपको असिस्ट एंड स्लीपर क्लच आपको बाइक में देखने को मिलने वाला है, जिससे आपका जो राइडिंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा। बाकी यहाँ पर आपको यूएसबी चार्जिंग सॉकेट आपको इस बार देखने मिलेगा। बाकी जो बाइक के एर्गोनॉमिक्स थे वो इस बार काफ़ी इंप्रूव किए गए, जिससे आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस मिल सके हाई स्पीड पर। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इस बाइक के इंजन के बारे में तो यहाँ पर 321 सीसी का inline twin cylinder liquid cooled engine इस बाइक में दिया गया है, जो कि प्रोड्यूस करेगा 42 पीएस की मैक्सिमम पावर और आपको 29.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क इस बाइक से देखने को मिलने वाला है। बाकी यहाँ पर बात करते हैं सस्पेंशन की तो यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिलेंगे इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक फॉक सस्पेंशन और यहाँ पर इस बाइक के रियर में एडजस्टेबल मोनोक्रॉस सस्पेंशन यहाँ पर रहने वाले हैं। बाकी बात करते हैं ब्रेक्स के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिल जाएगी 298 mm के फ्रंट में डिस्क ब्रेक और यहाँ पर आपको इस बाइक के रियर में 220 mm की रियर में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी। बाकी as a safety point of view आपको इस बाइक में ड्यूल चैनल एबीएस यहाँ पर देखने को मिलने वाला। बाकी यहाँ पर बात करते हैं बाइक के टायर के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिलेगा 110 mm सेक्शन का टायर और यहाँ पर आपको रियर में 140 mm सेक्शन का आपको टायर देखने को मिलेगा और यहाँ पर फ्रंट और रियर में 17 इंचेस के यहाँ पर व्हील रहने वाले हैं। बाकी बात करते हैं बाइक की सीट हाइट के बारे में तो इस बाइक की 780 mm की सीट हाइट रहने वाली है और बात करते हैं ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में तो इस बाइक की 160 mm की ग्राउंड क्लियरेंस रहेगी। और यहाँ पर बात करते हैं फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में तो यहाँ पर आप 14 लीटर का फ्यूल इस बाइक में फिल करा सकते हो। और जो बाइक का कर्व वेट है वो यहाँ पर 169 केजी का रहने वाला है। और इसके अलावा इस बाइक में इस साल क्विक शिफ्टर भी आ चुका है, जो कि यहाँ पर कंसोल में साफ़ साफ़ इंडिकेशन यहाँ पर क्विक शिफ्टर की दी गई है। तो भाई इस साल ना काफ़ी बढ़िया बढ़िया फीचर इस बाइक के अंदर रहने वाला है। बाकी बात करते हैं कि यार बाइक का क्या प्राइस यहाँ पर रखा गया है। तो भाई इंडिया में अभी ये वाली बाइक लॉन्च नहीं हुई है, बट यहाँ पर बाहर की कंट्री में ये वाली बाइक लॉन्च कर दी गई है। तो बाइक का जो लॉन्चिंग प्राइस है वो दोस्तों रखा गया है चार लाख साठ हज़ार रुपए के आसपास का। और यहाँ पर बात करते हैं कि यार ये वाली बाइक इंडिया में कब तक लॉन्च हो सकती है। तो गाइस इस साल तो कोई भी चांसेस नहीं है इस बाइक के इंडिया में लॉन्च होने के, बट यहाँ पर दोस्तों अक्टूबर 2025 तक ये वाली जो बाइक है वो इंडियन मार्केट में लॉन्च हो सकती है। और यहाँ पर जो नई आर थ्री है दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बाइक है। और अगर इस बाइक को हम पुरानी बाइक से कंपेयर करते हैं तो यार पुरानी बाइक के जो लुक है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। और यहाँ पर इंडियन मार्केट में जो आर थ्री यहाँ पर सेल हो रही है ना, वो भाई मुझे ये लगता है कि यहाँ अपना जो बाहरली कंट्री का स्टॉक है ना, वो भाई इंडिया में आके सेल कर रहा है। बाकी इंडिया में इस बाइक का प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा है। बाकी दोस्तों आप में से कौन कौन इस बाइक के लॉन्च होने का वेट इंडिया में बेसब्री से कर रहे हैं, तो ये आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर करना। और गाइस अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल Gaadi Start को सब्सक्राइब कर देना। तो यार चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।